आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन तिक्का और चिकन तिक्का बनाने के लिए आप यहां देख रहे हैं मैंने यहां पर चिकन तिक्के के लिए वे हैं इस तरीके से और आप लोग ले सकते हैं जितने चिकन तिक्के आप लोग बना सकते हैं लेकिन यहां पर मैं ले रही हूं तकरिवन 6 पीसे चिकन तिक्के के और मैंने भीका मसाला कें यह पूला है उस तरीके से कड़को लगा लियन और यह को स्टेस्ट आप करते हैं जब भी हम मसाला करते हैं रंडर करते हैं पहुसे क्या जिरोर रहते? सबसे पहले हम यहां पर यूज़ करेंगे चिकन टिका मसाला और यह तक्रीवन 40 ग्रैम्स है और इसकी वीडियो में पहले बना चके हूँ चिकन तिक्का मसाली की तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा तो आप वहां से भी ले सकते हैं जो मैंने इसमें मसाली यूज किये इसके अलावा आप कोई भी पैकेट का मसाला भी यूज कर सकते हैं चिकन तिक्के के लिए तो यहां पर मैं यूज कर रहे हूं 40 ग्रैम्स और मॉस्ट 5 या 4 टेबल स्पून के करीब होगा इस मसाली को हर तरीके से आगे पीछे सब तरफ उसके काट्स जो है उसके अंदर बाद में हाथ से अच्छी तरीके से मसाल के करेंगे थोड़ा सा फूट कलर भी हम यूज करेंगे कलर के लिए पिंच के करीब है या कौटर क्यूंकि आपको पता है कि चिकन तिक्के का कलर बहुत ज़दा औरेंज सा होते तो ज़रा कलर देखने में अच्छा लगता है इससे टेस्ट पर कोई फरक नी पड़ेगा लेक लेमन जूस हम यूज करेंगे यहां पर तकरीबन जतनी ज़रूरत होगी मैं तकरीबन चार से पांच टेबल स्पून के करीब यूज करूंगे तो लेमन जूस हम स्मैट करते है जिंजर गार्लिक पेस्ट यूज करेंगे तकरीबन 4 टेबल स्पून मसाली अच्छे मिक्स करें लिए और तेंदर मसाली अच्छे तरीके ने लिए कि धस्या छिह छीज़ी के आप हुआ है तो मैंने अच्छे तरिक से इन सब तिकों पे मसाला इची तरिके से कोड कर दिया अब मैं इसको तक्रीबन 2-4 गंटे के लिए मैरिनेट कर लिए रख दूंगी और फिर इसके बाद हम इसको बार्बिक्यू करेंगे लेकिन अभी कम से कम इसको आप 2 गंटे जरूर मेरिनेट क लिए रख सकते हैं लेकिन मैं इसको तक्रीबन दो खंटे के रिवारी नेट करूंगी उसके बार फिर हम आते हैं लेकिन हमारे चिगन तिक्के बन गए हैं और आपने देखा के नहायती आसान तरीके से हमने इसको बनाया है और यहां पर मैंने सैलेट प्याज कीरा और हरी चट्टी और राइता और पराटों के साथ सर्फ किया है इसके अलावा हमने कोको कुला यूस की है वह भी आप इसके साथ जरूर सर्फ कीजिए बहुत ही मज़ात है और बहुत बज़ेदार लग रहे हैं इसी तरह से आप लोगों को मेरी रेसिपी जगर पसंद आरी है तो जरूर ट्राइ कीजिए जब तक मैं कोई नेक्स रेसिप आप बहुत आरी है झाल झाल झाल